नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी। यहां पर कक्षा 10वीं और 12वीं दोनों के लिए हम सारे विषयों पर आपको परीक्षा की तैयारी करा रहे हैं। ये सारी की सारी वीडियोस और इसके साथ में एडिशनल मटेरियल हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन में भी अवेलेबल है, जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे बढ़ते हैं, हम लोग किस बारे में चर्चा कर रहे थे? हम आंकिक प्रश्नों के बारे में बातें कर रहे थे और यह पूर्व प्रश्न पत्रों से उठाए गए प्रश्नों से जो है हम चर्चा कर रहे हैं। इस विषय में हम लोगों ने बहुत सारी बातें की, बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जिनके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और आज हमारा प्रश्न है। चलिए आइए पेन कॉपी उठा लीजिए और जो है फिर हम आगे बात करते हैं। देखिए, किसी 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल लेंस, अब उत्तल लेंस के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका जो है एफ का मान हो जाएगा 20 सेंटीमीटर, ठीक है। और इसी तरीके से इसके संपर्क में रखे 30 सेंटीमीटर के अवतल लेंस, तो यहाँ पर जो है एफ का मान हो जाएगा ऋण 30 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है कि इन दोनों को संपर्क में रखा गया है और इसलिए इनके संयोजन से जो है जो संयुक्त लेंस होगा उसकी फोकस दूरी निकालना है। हमको संयोजन का फॉर्मूला पता है, एक बटा एफ बराबर एक बटा एफ वन धन एक बटा एफ टू। अब यहाँ पर जो है हम मान डालेंगे तो ये हो जाएगा, चलिए मान डाल देते हैं, और यहाँ पर हो जाएगा देखिए एक बटा एफ वन का मान क्या है, 20 सेंटीमीटर है ना, और धन एक बटा यहाँ देखिए ऋण तीस सेंटीमीटर है। सबसे पहले हमको चिंता इस बात की करनी है कि दोनों के जो हर हैं वो बराबर नहीं है। अगर जो है मैं इनके हरों को बराबर करने का प्रयास करूं तो मैं यहाँ पर तीन बटा तीन का गुणा कर दूंगा और इसी तरीके से मैं यहाँ पर दो बटा दो का गुणा कर दूंगा, तो ये हो जाएगा तीन बटा बीस, नहीं बीस नहीं अब तो साठ हो जाएगा, तो तीन बटा साठ ऋण, ये ऋण चिन्ह मैंने बाहर ले आया और ये दो बटा साठ, और इसका उत्तर आ जाता है एक बटा साठ। और ये किसका मान है, ये एक बटा एफ का मान है, यहाँ से हम लोगों ने उठाया। इस प्रकार से हमको संयुक्त फोकल लेंथ एफ का मान जो है साठ सेंटीमीटर बन मिल जाता है। ये धनात्मक है या ऋणात्मक है, तो ये जो है हमको धनात्मक है, मतलब हमको बाईफोकल लेंथ मिलेगा और बाईफोकल लेंथ को हम क्या बोलते हैं, अपसारी बोलते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है हमको संयोजन और उसके जो है प्रकृति दोनों के बारे में पता चल गया। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, एक उभयावतल लेंस के गोलीय पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं 20 सेंटीमीटर, उभयावतल मतलब ये हमारा उभयावतल लेंस हो गया। अब यहाँ पर जो है दो प्रकार की जो है वक्रता त्रिज्याएं दिखाई दे रही हैं। पहली त्रिज्या यहाँ पर होंगी और आर वन का नहीं are to का मान हो जाएगा, are to जो का मान हो जाएगा ऋण बीस सेंटीमीटर और आर वन का मान यहाँ पर जो है ये वाली त्रिज्या और आर वन का मान हो जाएगा बीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब जो है हम लेंस सूत्र को जो जब हम उसकी का गठन कर रहे थे, उसकी संरचना कर रहे थे, तब हम लोगों ने एक सूत्र देखा था, वो क्या था? वो था एक बटा एफ, एक बटा एफ बराबर म्यू ऋण एक और यहाँ पर था आ, म्यू ऋण एक और यहाँ पर था R two minus R one, ये R one minus R two, एक बार कंफर्म कर लेते हैं। तो ये था R one minus R two और यहाँ पर R one minus R two है भाई, R one minus R two, और इस प्रकार से जो है हमको यहाँ पर जो है सूत्र मिल गया। अब इस सूत्र में जो है हमको मान डालना है, तो लेंस की फोकस दूरी यानी कि एफ निकालना है। म्यू का मान क्या है, देखिए एक दशमलव पाँच है म्यू का मान, म्यू का मान कितना है एक दशमलव पाँच है। तो यहाँ पर क्या मिलेगा, यहाँ पर देखिए एक दशमलव पाँच ऋण एक और यहाँ पर हमको मिल जाएगा देखिए बीस। तो यहाँ पर जो है आर वन का मान कितना है, आर वन का मान जो है ऋण बीस है और are to का मान धन बीस है। तो यहाँ पर इस तरीके से हो गया, ये हो जाएगा, ये आर वन हो गया ये और ये है are to, ठीक है। तो अब जो है आपको यहाँ पर ये मिल गया। यहाँ हम जो है अगर देखेंगे तो 20 और 20 40 होता है और 1.5 में से एक गया तो कितना बच गया, यहाँ पर बच जाएगा हमको एक। अच्छा, यहाँ पर जो है ये सूत्र थोड़ा सा गलत है, इसको जो है फिर से सही कर लेते हैं। यहाँ पर ये सूत्र है म्यू म्यू ऋण एक और यहाँ एक बटा आर वन ऋण एक बटा are to है। तो यहाँ पर जो है अब मान डालेंगे तो हमको मिलेगा एक बटा ऋण बीस ऋण एक बटा बीस और यहाँ से जो है हो जाएगा ये, ये हो जाएगा दो बटा ऋण दो बटा चालीस, यानी कि ये हो जाएगा एक बटा ऋण एक बटा बीस, ठीक है। और यहाँ पर म्यू ऋण एक, तो म्यू का मान एक दशमलव पाँच है, एक दशमलव पाँच ऋण एक, तो यहाँ पर हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच गुणा एक बटा बीस और यहाँ से हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच, तो ये हो जाएगा हाफ, तो ये हो जाएगा एक बटा चालीस। ऋण एक बटा चालीस जो है आपको कुल मिला के फोकस दूरी मिलती है, ठीक है।
अच्छा, यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर जो है दो बटा बीस मिलता है, यहाँ पर गलती हो गई हमसे, इसको सुधारेंगे। यहाँ पर हमको जो है आ, दो ऋण दो बटा बीस मिलता है और यहाँ पर हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच गुणा ऋण दो बटा बीस और यहाँ पर हमको मान मिल जाएगा ऋण बीस सेंटीमीटर और ये जो है ऋण एक बटा बीस सेंटीमीटर और फोकस दूरी एफ का मान हो जाएगा ऋण बीस, ऋण बीस सेंटीमीटर। इस प्रकार से जो है हमको कुल मिला के फोकस दूरी प्राप्त हो जाती है। अब जो है हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर फिर से वैसा ही प्रश्न है, दोनों पृष्ठों की जो है वक्रता त्रिज्या बीस सेंटीमीटर है और एक दशमलव पाँच अपवर्तनांक हो तो लेंस की फोकस दूरी अभी अभी हम लोगों ने निकाला ऋण बीस सेंटीमीटर। ये जो है ये प्रश्न जो है कब का था, देखिए छत्तीसगढ़ 2022 में ये प्रश्न पूछा गया है, सेट ए में और सेट बी में भी और सेट सी में भी जो है यही प्रश्न पूछा गया है। तो इस प्रकार से तीनों प्रश्नों के उत्तर हम लोगों ने दे दिए। अब हम देखते हैं कि 60 अंश के कोण वाले एक प्रिज्म द्वारा व्युत्पन्न न्यूनतम विचलन कोण का मान 30 अंश है। तो यहाँ पर 60 अंश का प्रिज्म है, मतलब ए का मान हो जाएगा 60 अंश और विचलन जो है ये हो जाएगा 30 अंश, 30 अंश। अब जो है हमको क्या करना है, प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकालना है। तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक म्यू का मान होता है साइन, साइन दो प्लस ए बटा दो और पूरे का बटा साइन ए बटा दो। अब यहाँ पर देखते हैं साइन दो प्लस ए, तो यहाँ पर जो है हम मान डालेंगे और मान क्या होता है, यहाँ पर देखिए साइन दो का मान है तीस धन साठ और बटा दो मतलब साइन पैंतालीस अंश, और यहाँ पर हो जाएगा साइन ए का मान क्या है साठ अंश, तो साइन साठ बटा दो, तो यहाँ पर हो जाएगा साइन तीस और साठ नब्बे बटा दो मतलब पैंतालीस, साइन पैंतालीस बटा साइन तीस। अब साइन पैंतालीस का मान होता है वन बाई रूट टू और साइन तीस का मान होता है वन बाई टू। अब जो है हमको पता है ए बटा बी और पूरे का बटा सी बटा डी, और इसका मान हो जाता है ए बटा ए बटा बी गुणा डी बटा सी, और इस तरीके से यहाँ जो है दो बटा वर्गमूल दो यानी कि इसका मान हो जाएगा वर्गमूल दो, और ये किसका मान है, ये हमारे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी कि अपवर्तनांक का मान है। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों को ये चीज़ें समझ में आ गई। अगला प्रश्न क्या है, देखिए अगला प्रश्न है साठ अंश और यहाँ पर अड़तीस अंश अंश छपा हुआ है। ये अर्थ या, या तो ये अड़तीस नहीं होना चाहिए या फिर आपको प्रश्न में इस प्रकार के मान या वैल्यू मिले हुए होने चाहिए। तो हम इसको जो है अभी तीस मान लेते हैं, लेकिन अगर ये अड़तीस है तब भी आप यही सूत्र लगाएंगे और उसके बाद में अपनी परीक्षा में वो जो अंश और उनके मानों का, उनके साइन कॉस टेन वाला जो टेबल मिलता है वह आपको परीक्षा में उपलब्ध कराया जाएगा और वहाँ से आप मानकर, मान देखकर जो है आगे की गणना कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने सारे के सारे आंकिक प्रश्न जो विगत वर्षों में पूछे गए थे उनके बारे में चर्चा कर ली है। अब इसके बाद में जो है हम अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की ओर चलेंगे, हम उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।